नमस्कार दोस्तों, मैं आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर सौरभ मिश्रा आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Knowledge Sathi में। यदि आपका कोविड नाइन्टीन टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है या आपको इसके माइल्ड लक्षण आने लगे हों तो यदि आप कोरोनिल किट लेने के बारे में सोच रहे हैं तो यह आपको जानना ज़रूरी है कि उसका उपयोग कैसे करना है। यदि आप यह नहीं जानते हैं, मेरे वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। तो दोस्तों, बात करूंगा यदि आप कोरोनिल किट बाज़ार से लाते हैं तो इस किट में कौन-कौन सी औषधियाँ शामिल हैं। पहला कोरोनिल वटी, दूसरा श्वासहारी वटी और तीसरा अणु तेल। इसका उपयोग यदि कोई बच्चा कर रहा है तो उसको कितनी मात्रा लेनी है, यदि कोई वयस्क कर रहा है तो उसको कितनी मात्रा रखनी है, यदि कोई बुजुर्ग कर रहा है तो उसको कितनी मात्रा लेनी चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले बात करूंगा यदि किसी पेशेंट का रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाता है तो उसको कितनी मात्रा लेनी चाहिए। इसमें वयस्क और बुजुर्गों दोनों के बारे में बात करूंगा। श्वासहारी वटी की तीन-तीन गोलियां सुबह शाम कुछ खाने से पहले सेवन करें। ऐसे ही कोरोनिल वटी की तीन-तीन गोलियां सुबह शाम दोपहर कुछ खाने के बाद सेवन करें। अणु तेल का दो से चार बूंद नाक में टपका लें और उसे अंदर की तरफ खींचें। साथ में यह बताना चाहूँगा कि यदि कोई बच्चा इसका उपयोग कर रहा है तो वह तीन-तीन की जगह इसका उपयोग एक-एक गोलियों के रूप में करेगा और अणु तेल का एक-एक बूंद नाक में डालेंगे। और जो लोग सिर्फ इसका उपयोग बचाव के लिए कर रहे हैं उनको कोरोनिल की दो-दो गोलियां सुबह शाम खाने के बाद, श्वासहारी वटी की दो-दो गोलियां खाने से पहले और अणु तेल के दो-दो बूंद नाक में टपका लेंगे। और मैं बताना चाहूँगा, अणु तेल यदि किसी पेशेंट के सर में दर्द, नज़ला, जुकाम ऐसी कोई भी परेशानी रहती है उसके लिए भी बहुत ही कारगर साबित हुई है। दोस्तों, यह थी कुछ उपयोगी जानकारियाँ कोरोनिल किट यूज करने की। यदि यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों, रिलेटिव्स और जो भी आपके जानने वाले हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।